ठीक है इसी चल रहा है फिर भी गर्मी ऐसा ही है देखो अच्छा पांप आया है अज आज हम अभी त्यार होके रेडी हो गए है आज हम करेंगे हमारा चेस्ट वर्काउट देखो ऐसे तो हम मीज नहीं करते हैं किसी भी चीज को तो आज थोड़ा मैं जल्ली जा रहा हूं क्योंकि में थोड़ा काम है तो चलिए मिलते हैं अच्छली बहुत अच्छली मिरना थोड़ा प्रॉब्लम था तो बैक इंजूरी होता है इसलिए मैं वीडियो आनी पार रहा था तो देखो पीछे वहां दिख रहे हैं वहां मेरा जीम है ठीक है यहां तिक सभानी पार हूं यह मेरा जीम है और इसका नजरा देख सकते हैं आज बहुत ही जवर्दस्टा है भाई ठीक है चलीये मिलते हैं जिम में मैं आछका हूंग मैं कोई नहीं है तो करते हैं चेस्ट वर्काउट तक है जवर्दस टेश्ट काउट इसलिए पहले बोडि को दोड़ा वारमप करे लेते हैं मैं स्क्रेचिंग कर रहा हूं देखो साथ पहले मैं हम इसाब बोलता हूं कि स्ट्रेचिंग करना जरूरी है तो जैसे कल मैं ले था था न तो पूरा हैंस्प्रिंग स्टीप हो गया था तो थोड़ा सा हम क्या करते हैं बॉडी को स्टेच करें देते हैं स्ट्रेच कम ही दिखाऊंगा एक स्ट्रेच के लिए प्रोपर वीडियो बना दूँगा ठीक है अब इतर थोड़ा सा ही कर रहा हूं इतर वीडियो बहुत लंबा हुजाएगा आप लोग देखेंगे जी नहीं के बाद हमारा फॉर्स्ट जो सेड रहेगा चेश्ट को अच्छा से वार्मफ के लिए मैं क्या करूंगा पहले पूश अब लगाऊंगा ठीक है इतना सजादा थोड़ा बाहर भी नहीं लेंगे इतना से अगर गी टूटल स्कुज स्ट्रेच टू इस प्रेच टू इस है इस ह तो ऐसे मैं 20 किया 20 का मैं 4 एट लगाऊंगा ठीक है फिर मैं मैं लगा देता हूं यह फ्लाई देखो यह फ्लाई ऐसे नॉर्मल लगाते हैं जैसे वार्मफ के बाद लगाते हैं इसको मासल का जो चेश्ट का लोवर पर्थ है इसको हेट करने के लिए मैं यहां से और इसका पोस्ट्स क्या रखना है ग्लूट्स को तो आगे की तरह उखना है बादी को ऐसे रखना है ठीक है फिर ऐसे पगडगे और रहान इसका मैं 4 सेड लगाते हूं हमेंसा हमेसा नहीं मतलब अभी जो मेरा लाइक स्टेडियूल चल रहा इस स्टेडियूल में ऐसी करता हूं तो देखो सेम वर्काउट फॉलो मत करो ठीक है बीज बीज में उसको चेंज भी करो उसमें क्या होता है राप को मसल ब्रेकडाउन बहुत अच्छा से होता है मसल ग्रोथ में बहुत है'll लाप करता है इसमें अपर चेश्ट को अच्छा प्रेसर राए और ना ये लोवर वेट खोड़ा उपर किदर रखो मतलब इसमें गाप बना के रखो तो अच्छा स्टेन भी जाता है और फोपर फॉंड होई है जो करते हैं हमरा फॉस्ट वो भी है वी पाकत्र दस्तों माल नहीं है है हुआ हुआ है है तो वेरा फॉस्ट रहता है मैंस मैं करने के बाद हमेशा सोजा करो को स्थिना अच्छा पोजिग कर ओब टार उसेव निकल करता है तो भाई अब करता होता हुए अभि प्रीस दिया सिभाद 22 लोगा फिर 25 फिर 30 और किसी का 12 रेप ट्राई करेंगे देखते हैं थोड़ा मैं एंगल को तेड़ा रखता हूं ठीके वह अच्छा मतलब प्रेशार आए इसलिए देखो बाई जल्डी महीं मारना है बनना है तो धीरे से बनेंगे लेकिन अच्छा बनेंगे चलो देखो धीरे मारेंगे पंद्राई रीप्स में तो निकल दिया इसमें और सब्सक्राइब अच्छा पांप आया है अच्छा पांप आया है अच्छ इसके साथ मैं करता हूं तो इंक्लाइन फ्लाई होता है ना ऐसे करके अच्छ नीचे जो हम मिशीन में करते हैं मैं वही चीज करता हूं लेकिन डंबल लेके करता हूं ठीक है वह भी कैसे करता हूं मैं दिखाए कि देखो प्लाई के सब में यह करता हूं सूपर सेट करता हूं थोड़ा सा बेंड जैसे वी कटीपर बैठता है ना ऐसे थोड़ा सा बेंड हो गया कि अच्छा करेंगे अच्छा करेंगे वर्क बटते करते मैं यहां न ऐसे खड़ा हूता हूं ऐसे सीसे में ऐसे खड़ा हूं करेंगे थोड़ा सा नेच्रल भी लेता हूं अब भी लिया करो अगर अपके जिम के बाहर रहा है तो मस दिखता है यार तो मैं जब जिम में ख़ला होता हूं मोस्टली मैं खुद करता हूं कि क्योंकि टाइम सबके साथ सेट नहीं होता है मैं थोड़ा से वीडियो आपको क बाएं मैं करता तो प्ली बाएं करता हूं तो मैं सुपर जो यहां भाइया थे तो तो वह मरह अच्छे दोस्त है ठीक है वह मेरे को अधिक तो फ्लीप डाल चाहरा हूं अब देख रहा है साइड में तो वह से जारू दो यहां थैक कि फ्ीड को बाहर नजरा कैसा है कि यह मरा की रस्ता के है और जो वहां से में दिख रहा था नश कि मैं जब वहां से दिखा था एस लगता या। इस टाइम यहां के झाड मि ठर्ली हे था ते वहां बाहर देख लिया तो दिल साहरी और यहां से तो अच्छा लग रहा यार देख पा रहे हैं है चलो मिलते हैं नेक्स वार्गाउट में अधिक है यह से अच्छे से स्ट्रेट्ट स्ट्विच स्ट्रेट्ट प्यार बहुत मजा रहा है अच्छे इस अधिक को पोजिंग करना जरूरी है पोजिंग अप यतना अच्छा खडले होगे इतना क्या होगा अपका मसल डेफिनेशन जो है वह सही हो जाए तो अभी हम क्या करने वाले हैं अभी हम करने वाले हैं केबिल फ्लाई ठीक है तो आओ मिलते हैं केबिल फ्लाई में डिकलाइन वाला ठीक है करने के लिए तो इसका मैं सुपा सेट लगाऊंगा कैसे वह भी दो भरिया सुमें एक तो पैर क्लोज रखके थोड़ा सा बेंट होगे ये ओन यह स्लो करना है ठीक है जासे लोड सोल्डर बाइसे पर नहां है कि फिर एक पैक्त मतलब सिम डास इसमें क्या इस पोस्ट्र में फिर क्या करूंगा एक पैर आगे करके यह जो ना जो और हिल है उसको आप रिखूंग ठीक है अब फिर हुआं करते करते अभी तो छे बजने वारा है यह मतलब जिम स्टाइड हो गया यार अभी भाया आए तो हर मैं अभी बोलता हूं हर सेड़ में वार्काउट करने के बाद बैठे मत रहो ठीक है अपना गोल पोकाश हो है इसको सोचो फिर और पोजिंग कर दे रहो जब तक आप पोजिंग नहीं करोंगे और आपका मैंड में मर्शल कनेक्शन नहीं बैठेगा अच्छे से आपका ग्रोथ अच्छा नहीं होगा और श्ट्रेचिंग करना है इसे इसके बाद मैं मेरे लास्ट परकाउट है वह बहुत ही जवर्दास्ता है आप उसको मीस मत रहेगा वह है डंबल पूलवर फिर मैं स्ट्रेचिंग करके खादम कर दो डंबल पूलवर ठीक है एक चीज तो है कि डंबल पूलवर में रेप्स मैटर करता है ठीक है अगर बीगिनर्स हो अच्छली मेरे लुवर बेकर नहीं कर रहा हूं अभी बेंट की उपर ही करूँगा ठीक है तो अपने हिसाब से वेट टेल है जिसमें कम से कम 10 से 12 रेप्स आपका निकल इसको यल्बो जो है बुक्लोव रखना है ठीक है आज तो बैक चेस्टी कर रहे है तो बेर तो अच्छे से प्रेट इसको यह अच्छे से प्रेट इसको यह वह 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 है तो इस आज आज का हमेरा